आजमने आज तो कहीं खिंट सुची है तो आजेला जो गोंकर नौलै तो बॉलिए टाइम वेस्स नहीं करती है तो यहां पर नॉर्मली मेरे ने केक आइस करके रखा हुआ है ऐसे अब हम करने जाते हैं डेकॉरेशन हैं केक आइस करके रेड़ी है जस्ट फाइनल आइसिंग कर देते हैं इसके उपर कि आइस है कि आइसته की छोगो भो आइस बडिकार हो घज हो गज रॉक्ड़ङ़ में इसके बाई दुपस्का करते आइस सी एाल पालगो आइस में बालगो के जब हैं आइस है कि त। कि अएस्ष इनला यकलव़ी刃 झाऊशेछ में त। मैं, I see you in Bangladesh okay, Bangladesh thank you dear, thank you so much just keep follow my page like this only Meena Misri, hi ma'am, good morning good morning Meena good morning Shubhangi, good morning Jyoti okay, so let's go ahead and do the cake here ready for the first time okay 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 कि नाव यहां पे मुझे दिखाना है ड्रिप ओके सो मैं पहले तो केक को ट्रांसफर कर लेकिए प्लेट के उपर सो यह मेरे पास गनाश रडी है बट मुझे बहुत ही थोड़े कॉंटिटी में गनाश चाहिए यहां मैं पाइपिंग बैग में गनाश को ले रही हूं इसे में थोड़ा सा माइक्रोवेव करूँगी क्योंकि मुझे ड्रिप दिखाना है तो मैंने पाइपिंग बैग में गनाश लिया है एन इसे में थोड़ा माइक्रोवेव करूँगी जस्ट दो सेकेंस के लिए तो मैंने इसको दो सेकेंस के लिए गरम पी आ हैं तो यह थोड़ा सा भी लूज हो गया होगा क्योंकि गनाज जब हम फ्रीज में रखते हैं तो वह टाइट हो जाता है तो आपको अगर ड्रिप देना है तो थोड़ा लूज गनाज होना चाहिए तो उस हिसाब से आपको गरम करना है ओके तो पहले तो चेक कर लीजे ठीक से ड्रिप हो रहा है कि नहीं है फिर भी थिक है थोड़ा सा तो थोड़ा सा जल्स वापस से में गरम कर लेती हूं क्योंकि ड्रिप नीचे तक नहीं जा रहा है कि पाइपिंग बैग में माइक्रोव कर सकते है कि यस जाधा नहीं मैंने दो दो सेकेंड से किया है इसलिए डायरेक्ली पाइपिंग बैग माइक्रोव में रख के कर सकते हूं ओके मैं ले रहू यह 2D का नोजल ओके कि टाइब है कि यहां पर मैं आप करीम में प्रिंग डाल रहा हुँ नाओ मुझे नोजल वर्ट करना है तो नोजल वर्ट के लिए मैंने पिंग कलर का क्रीम लिया है अभी भी स्काटिंग पहले एर गैप निकाल दीजिये हमेशा पाइपिंग बैक जब भी यूज़ करोगे एर गैप कमपल्सरी निकाल ला तो यहां पे मैंने air gap निकाल दिया है यहां पे जहां पे गनाश है वहां पे हम अगर work करने जाते हैं हमेशा याद रखें जेल हो या गनाश हो उसके उपर जब आप कोई cream का nozzle work करने जाते हैं तो ठीक से हैं नहीं पाता है तो इसलिए आपको जहां पे nozzle work करता है वहां पे पहले ही गनाश या आप इस तरह से जेल या डालके मत रखें तो मैंने यहां पे जो जगा है मेरा वहां पे मैं nozzle work कर रहे हूँ ओके तो यहां पे मैं क्या कर रहे हूँ देखे कितना प्यारा लग रहा है नाव इसी nozzle से आप border बना सकते हो केक के उपर मिया पे इस तो आपको जो जो चुरुम तो देखिए कितना प्यारा केक लग रहा है चारदूल कि सिल्वर बॉल्स का बॉक्स दे मुझे श्वेता है है मैं कौन सा कलर ली है प्लीज दिखाइए यह मैंने पिंग कलर लिया है इट्स कलर मिस्ट पिंग कलर मैंने यूज किया हुआ है डिप्ति दास मैं प्लीज टेल दे प्रोसेस ओफ मेंकिं गनाश दियर अल्रेडी मेरे यूटुब चैनल पर आप विजिट कर सकते हो अल्रेडी गनाश बनाने का वीडियो है ट्रफल केक का वीडियो है मेरे कि आपको नहीं बना ना एक मिंट जस्ट इनम मोमेंट इस्प्रह ला इसले क सो 然後 पाझ प्रह बदादो कि आपको विलींद में। करlike नहीं विप्ट करना है अगर बाइचांस बज देख रहे तो आप उसे एयर्टाइट कंटेनर में Nearlyडा इसे नॉर्मल रेफ्रीजरेट करना है जो भी आप उसे नेक्स्ट यूज़ करो फ्रेश क्रीम के साथ मिक्स करके आप उसे स्टफिंग में आड़ करो क्योंकि बच्चे हुए क्रीम का टेक्शर हमेशा चेंज हो जाता है जिससे आप फाइनल आइसिंग या डेकोरेशन में आप यूज मत कीजिए जिससे आपका केक लुक वाइस खराब दिखेगा हमेशा मैं बताती हूँ जितना आपको जरूरत है उतना ही क्रीम को आप विप्ट कीजिए इस तरह से मैंने सिल्वर बॉल्ल्स डाल दिये हैं ठीक है नाउ यह बीच का पोशिशन अगेन मैं फिल करने जा रही हूँ गनाज से अगे अगर आप पहले पहले गनाज जालते हैं तो थोड़ा नोजल वर के टाइम प्रॉब्लम आता है डाट्स में मैंने पहले ही गनाज नहीं डाला था नाउ मैं आप डालूंगी जालते हैं देख सकते हैं कितना प्यारा डिजैन लग रहे हैं बहुत ही सिंपल और बहुत ही क्विकली हो जाता है देख सकते हैं अभी कितने दस मेंड के अंदर यह डेकोरेशन रेडी है सारी का दल भी थैंक यू चारी का सूपर्ब थैंक यू थैंक यू सारी का व Haiy dear man can we use normal chocolate like dairy milk for ganache or compound c yeni भी ड्यार व्याइस कर सकते हो ब्यार वैसी कई जरुर में बड़ ब्रट टेस्ट वाइज आपका कोई काश जाहिए आई सीमामंडल गणाश में जेल डाला नो सब्सक्राइब करने क्या है पूजा जी केक का प्राइस त्ड Co utilizz करें गांगा आप कहा पर हो आपके एरिया वाइस प् цен शोत somos à आपके हाँ पे क्या चार्जेस होम बेकस लगा रहे हैं उसी साफ से आपको अपलाइ करना है सुनिता वाप्षूप्स थांक यू सुनिता इंदुरामदा थैंक यू अंजेना भंदनाइस थैंक यू ओके friends, hope आप लोग को वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो अच्छा लगा है तो share भी बनता है Please friends, share कीजिए और मैं आपका hearts का भी weight कर रही है ओके, वीडियो को share भी कीजिए और हमारे जो भी online या offline classes के details के लिए कोई भी interested है तो आप मुझे whatsapp कर सकते हो on 901-123-0205